दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरी नई यूच्टू वीडियो में आज की वीडियो में बताूंगा आपको कचे प्याज खाने के बेनिफिट्स के बारे में कुछ लोग कच्छा प्याज इसलिए नहीं खाते हैं कि उन्हें लगता है कि कच्चा प्याज खाने से मूझ से बदवू आएगी और कुछ लोग कच्चा प्याज इसलिए नहीं खाते हैं क्योंकि उन्हें कच्चे प्याज खाने के बेनफिट्स के बारे में पता नहीं होता है तो आज की वीडियो अगर आप पूरी दख लोगे तो आप कच्चा प्याज आज से खाना सुरू कर दोगे तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता देता हूँ अगर हम कच्चे प्याज का रस अगर नाक में डालते हैं तो हमारे जो नक्षीर की प्रॉबलम होती है यानि की जो नाक से खून बहता है बलड बहता है वो तुरंत ही बंद हो जाता है यह एक बेनिफिट्स रहा है कि अगर हम कच्चे प्याज का रस अगर हम अपने बालों पर लगाते हैं तो हमारे जो hair है वो white हो चुके हैं तो वो देरे-देरे काले होने लगते हैं तता बाल जड़ने भी बंद हो जाते हैं ये कुछ दिन हमारे को करना पड़ता है जिसके कारें ये effect हमें देखने को मिलेगा थर्ड benefit ये है कि प्याज में परचूर मातरा में sulfur होता है जो कि सबजियों में नहीं होता है इसलिए भी हमें कच्चा प्याज खाना ही चाहिए तता sexual problem रहती है उसके लिए भी कच्चा प्याज खाना ही चाहिए दोस्तों अगर हम कच्चा प्याज को डेली खाते हैं तो हमारे गेंस, acidity, cubs इनकी problem भी दूर हो जाती है जथा गर्मियों में हम कच्चा प्याज खाते हैं दूर नहीं लगती है इतने benefits है कच्चे प्याज खाने के I hope वीडियो आपके लिए helpful रही है, useful रही है तो वीडियो का भी like कर दीजिए अगर आपके मन में कोई doubt रहा है का confusing रहा है तो आप comment करके मुझसे पूछिए I will give you reply अगर चैनल पर ने हो तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर दें ताक कि जब भी मेरी नई वीडियो आए तुरंत आपक पास notification मिल जाए मैं मिलता हूँ एसी ही next एक unique content के साथ एक genuine वीडियो में तब तक लिए thank you so much